मैं कौशिक मेहता। आज बात सर ravindra jadeja के बारे में, क्योंकि उसके बारे में बहुत अच्छी खबर आई है। विस्डन ने 21वीं सदी का most valuable player घोषित किया है ravindra jadeja को। सौराष्ट्र और गुजरात के लिए ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आज तक गुजरात के कोई क्रिकेटर को ऐसा सम्मान नहीं मिला है। भारत के cricket के लिए भी ये गौरव का विषय है। जामनगर, सौराष्ट्र के जामनगर के बाजू में नवागम घेड़ है, उसका वो रहने वाला है और बचपन से उसको cricket की चाह थी और महेंद्र सिंह जैसे कोच मिले, उसने उसके cricket को संवारा। फिर वो सौराष्ट्र ranji trophy में की टीम में आ गया और फिर उसने कमाल कर दिखाया। बॉलिंग में तो वो अच्छा प्रदर्शन करता ही था, लेकिन उसकी बेटिंग का भी निखार आ गया। ट्रिपल सेंचुरी भी उसने लगाई, लेकिन भारतीय टीम में स्थान मिलने में काफ़ी देरी हुई। उसके कारण में अब जाने का कोई फायदा नहीं है। 2009 में उसको लंका के सामने भारतीय टीम में स्थान मिला और 2012 में टेस्ट टीम में स्थान मिला। फिर वो आगे बढ़ता ही गया, उसकी कारकिर्दी का ग्राफ ऊपर ही चलता गया। ये अच्छा बॉलर तो है ही, अब ये अच्छा बैट्समैन भी हो गया। पिछले 2 वर्ष में उसकी बैटिंग में काफ़ी सुधार देखने को मिला है। उसकी बैटिंग एवरेज 35.26 हो गई है, तो ये बहुत बड़ी बात है। हमारे मिडिल ऑर्डर में जो प्रॉब्लम रहता था उसके हिसाब से ये जाडेजा का परफॉर्मेंस है वो हमारे लिए काफ़ी महत्व का बन गया है। बॉलिंग और बैटिंग से ऊपर जाडेजा की विशेषता है वो फील्डिंग है। मेरे ख्याल से आज के समय में उसके जैसा कोई फील्डर नहीं है। एक ज़माने में jonty rhodes दक्षिण अफ्रीका के खिलाड़ी थे, वो सर्वश्रेष्ठ फील्डर कहा जाते थे, लेकिन आज की तारीख में ravindra jadeja जैसा कोई फील्डर कोई टीम में पूरे विश्व में नहीं है। ravindra jadeja जब भी फील्डिंग करते हैं, जो भी पोजीशन पे वो फील्डिंग करते हैं, प्रतिस्पर्धी टीम का खिलाड़ी सोचता रहता है कि उसके सामने बॉल जाए, उसकी तरफ स्ट्रोक लगाया तो रन लेना कि नहीं लेना। ये प्रतिष्ठा फील्डर के हिसाब से ravindra jadeja की हो गई है। तो ये अच्छा ऑलराउंडर बन के निखरा है। भारतीय cricket में ऑलराउंडर की कमी महसूस की जाती है और कहा जाता है कि kapil dev के बाद कोई जेन्युइन ऑलराउंडर हमारी भारतीय cricket में नहीं आया। काफ़ी खिलाड़ी इस बीच में आए गए, लेकिन kapil dev की बरोबरी कर सके ऐसा खिलाड़ी हमने नहीं देखा। ये कमी जो है वो काफ़ी हद तक मेरे ख्याल से ravindra jadeja ने पूरी की है, क्योंकि वो बॉलिंग, बैटिंग और फील्डिंग तीनों में अच्छा कर रहा है। फील्डिंग का वो जो उसका पासा है वो ज़्यादा महत्व इसलिए रखता है क्योंकि आज के cricket में फील्डिंग एक बहुत महत्व की चीज़ बन गई है। जब dhoni 2011 की वर्ल्ड कप की टीम को तैयार कर रहा था तब उसने कहा था कि 3 वरिष्ठ खिलाड़ी इस फॉर्मेट में फिट नहीं बैठ रहे हैं। dhoni के ऊपर जो फिल्म बनी, सुशांत ने उस पर उसकी भूमिका की थी, उसमें भी ये संवाद आता है। तो वो बोलता है कि सिलेक्टर फिर पूछते हैं कि ऐसा क्यों, तो वो बोलता है कि फील्डिंग आपकी अच्छी ना हो तो आप प्रतिस्पर्धी टीम पर दबाव, प्रेशर बना नहीं सकते। तो ये सही बात है। और न्यूजीलैंड पिछली जो सीरीज थी न्यूजीलैंड के सामने हमारी टेस्ट सीरीज, उसमें जो वो एक कैच पकड़ा था ravindra jadeja ने, वो kapil dev ने रिचार्ड्स का जो कैच पकड़ा था कि वर्ल्ड कप में, वो उसकी याद दिलाता है। वो दोनों एक ही तरह के कैच थे ऐसा मेरा नहीं कहना है, लेकिन उसके लेवल का तो था ही। वो भी कैच करके kapil dev ने पासा पलट दिया था। और ravindra jadeja ने ये नेल वेगनर न्यूजीलैंड का खिलाड़ी, उसने हुक शॉट खेला और वो स्क्वायर लेग डीप में फील्डिंग कर रहा था जाडेजा, और उसने ऊपर देख के अब अपनी नज़र नहीं हटाई बॉल पे से, और दौड़ता गया दौड़ता गया और उसने कैच लपका। वो कैच को कैच ऑफ डिकेड गिना जाता है। कई कमेंटेटर ने ऐसी कमेंट दी है, तो आप सोच सकते हैं कि ये कैसा फील्डर है। और ravindra jadeja की कई विशेषता है। वो आईपीएल में जब राजस्थान के टीम में से उसने पदार्पण किया तो उसके परफॉर्मेंस पे कई लोगों की नज़र पड़ी। फिर वो चेन्नई में गया और dhoni के साथ उसकी बहुत अच्छी जोड़ी जम गई। dhoni जब भी विकेट कीपिंग करता था, विकेट कीपिंग करता रहता है, तब वो जाडेजा बॉलिंग में आता है तो वो उसके साथ डायलॉग करता रहता है कि ऊपर से फेंक, थोड़ा थोड़ा स्पीड धीमी कर दे, और जो उसका रिजल्ट आता है वो हमने देखा है। तो जाडेजा की कारकिर्दी में dhoni का बहुत बड़ा हिस्सा है। रविंद्र आर अश्विन के साथ उसकी कंपटीशन लगी रहती थी, क्योंकि दोनों टीम में आए ऐसा कॉम्बिनेशन कुछ बनता नहीं था। लेकिन जो भी टेस्ट में वो दोनों खेले हैं तो वो कॉम्बिनेशन सामने की टीम के लिए खतरनाक बना रहता था, क्योंकि वो पेस प्रेशर बनाता था। रविचंद्रन अश्विन एक तरफ से विकेट लेता रहता था, तो एक तरफ से जाडेजा कुछ उसकी ओवर में रन नहीं देता, तो प्रेशर बनता रहता। तो ये अच्छी जोड़ी थी, लेकिन बाद में दोनों टीम में रहे ऐसा कॉम्बिनेशन बैठता नहीं था। तो इसी के कारण कभी अश्विन टीम में रहते थे, कभी जाडेजा। लेकिन अब अश्विन टीम में नहीं है तो जाडेजा का स्थान अब पक्का हो गया है। जाडेजा की कई बातें हमको आकर्षित करती है। उसके आंकड़े बताते हैं कि वो कैसा खिलाड़ी है। मैं आंकड़े में जाना नहीं चाहता, लेकिन सर ravindra jadeja, ये dhoni ने उसको नाम दिया था। पहले तो मजाक मजाक में नाम दिया था, लेकिन अब लगता है कि वो जो सर बोलते हैं वो अच्छा लगता है। उसको जडूस भी बोलते हैं और राजकोट में उसका jadus restaurant भी है। उसकी वो काफ़ी कहीं मेरे ख्याल से 4-5 बरस पहले ये खुला था। बहुत अच्छा चल नहीं रहा, लेकिन jadus restaurant काफ़ी मशहूर है राजकोट और सौराष्ट्र में। एक दूसरी बात भी मुझे उसकी पसंद आती है, वो है एग्रेसिवनेस। वो जब खेलता है तो पूरी तरह खेलता है, बॉलिंग करता हो या बैटिंग करता हो या फील्डिंग करता हो। सब्स्टिट्यूशन भी उसने जब भी कोई मैच में किया तो उसने अपना कंट्रीब्यूशन किया है। रन रोकने से लेके अच्छे अच्छे कैच करके उसने टीम को जीत दिलाई है, टीम का पलड़ा भारी किया है। और जब वो सिक्स मारता है, जब वो 50 करता है, सेंचुरी मारता है, एक सेंचुरी भी उसने की है, और तब जो वो बैट तलवार की तरह चलाता है तो वो देखने का मजा ही कुछ और है। वो जब बैट ऐसे ऐसे घुमाता है तब मुझे याद आती है सौरव गांगुली की। लॉर्ड्स में इंग्लैंड के सामने हम जीते थे और गैलरी में से सौरव गांगुली ने अपना टी शर्ट निकाल के हवा में लहराया था, कुछ ऐसा ही माहौल जब ravindra jadeja बैट घुमाते हैं तलवार की तरह तो लगता है। तो ये ऐसा खिलाड़ी है, ये जुझारू खिलाड़ी है। बहुत अच्छा लगता है कि हमारे प्रदेश से कोई खिलाड़ी आके नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे अच्छा कर दे तो हमारे लिए ये गौरव का विषय है। ravindra jadeja अभी 31 इयर्स के है, शादीशुदा है, एक लड़की भी है। अभी उसमें काफ़ी cricket बाकी है, अगले वर्ल्ड कप तक वो खेल सकता है और तब तक वो खेलता ही जाए, अपने परफॉर्मेंस को और ऊंचाई पे लेता जाए, ऐसी हमारी गुड विशेस। सर ravindra jadeja को सलाम। Thank you, फिर मिलेंगे।